हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू Abhipsa Education For excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, हम जो है इकाई दो के सबसे लास्ट पोर्शन और सबसे लास्ट डिस्कशन की ओर बढ़ रहे हैं, जो कि आपके कक्षा दसवीं विज्ञान का चैप्टर नंबर क्या है भाई? चैप्टर नंबर है आपका इलेवन, अधातु के रसायन के जो छह अंक वाले प्रश्न है उस पर आज चर्चा करने वाले हैं। पूरा काम हम कर चुके हैं, धातु और धातु कर्म से जितना क्वेश्चन उसका डिस्कशन कर चुके हैं, उससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आने वाले हैं, ये तो आपको पता ही है, हम बता भी रखे हैं, पूरा सॉल्व भी करा चुके हैं, हमको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन का भी जानकारी दे दी है, पीवाईक्यूज करा दिए है। पीवाईक्यूज करते ही आपके माइंड में आ गया था कि सर ये क्वेश्चन आज रिपीट होने वाले हैं, दो हज़ार तेईस में यही आएगा, ये तो पता ही चल गया आपको। अब लेकिन उसके साथ में अथवा भी जो आता है उस पर क्यों ना डिस्कस किया जाए, तो उसी कड़ी में मैं शुरुआत करना चाहूंगा भाई। अध्याय ग्यारह का जो अधातु का रसायन है उसका पहला क्वेश्चन देखो अगर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में, जो कि हम जो है उसके अथवा में देखे थे, धातु एवं अधातु के, सॉरी धातु एवं धातु कर्म के अंतर्गत जो अथवा में आया था क्वेश्चन ना, और करके जी आया था, उस पर चर्चा करते हैं। क्या प्रश्न आया था सर दो हज़ार बाईस में? चलो देखो भाई, धातु एवं अधातु में भौतिक गुणों के आधार पर तीन अंतर लिखिए, ये आया था तीन नंबर के मार्क्स में, तीन नंबर के प्रश्न में। कैसे? ये तीन में दिया था और दूसरा क्वेश्चन दे दिया था तीन नंबर धातु वाले चैप्टर से, मिलाकर भी दे सकता है। जांचने वाले का मन, प्रश्न और जो प्रश्न पूछने वाले का मन आप नहीं पढ़ सकते। क्यों? क्योंकि उस लोगों का मूड होगा उस हिसाब से वो लोग नंबर भी दे देंगे, मूड होगा वैसा क्वेश्चन भी दे देंगे। ठीक है, तो चलो अब, अब इसके आधार पर तीन, तीन नंबर का पूछा, हम चार पांच नंबर की क्या तैयारी कर लेते हैं। कैसे, क्या क्या गुण होता है बताओ तो भाई। चलो अब इतना तो पता है सर, धातु की बात करूं, धातु बोलते ही मुझे पता चल रहा है सर। चलो इसमें धातु डिस्कस करता हूं और नेक्स्ट स्लाइड में अधातु के बारे में डिस्कस करूंगा। ठीक है, एक साथ लिखूंगा तो थोड़ा से कहा जाता है तो कम कम लिखना और थोड़ा सा अच्छा से लिखना, इसमें फर्क होता है ना। तो मैं क्या करूंगा, अच्छे से इसमें लिखूंगा और उसमें धातु लिखूंगा कम कम रूप में। ठीक है, अब देखो कैसे धातु, चलो भाई बता दो धातु क्या गुण होता है। सबसे पहला गुण सर कि ये कठोर होता है, एक नंबर मिल जाएगा जब लिखोगे। धातु के महत्वपूर्ण गुण होती है कि कठोरता, धातु बहुत कठोर होती है। अब क्या लिखोगे उसमें, लिखोगे ब्रैकेट में, कैसे, हाँ ये तो लिख दिए, चलो ठीक। फिर ब्रैकेट में लिखोगे अपवाद, भाई अपवाद जरूरी है, रसायन शास्त्र पढ़ रहे हो, अपवाद भी लिखना जरूरी है सर, सोडियम और आपका पोटेशियम। ये क्या गुण दिखाता है सर, ये धातु होने के बावजूद कोमल रहता है <laughs> मतलब नर्म रहता है। ठीक है, अब अधातु देखो, अधातु क्या होता है भाई सर, ये जो है कठोर नहीं होती, साथ ही क्या होती भाई, बल्कि मुलायम होती है।
मुलायम होती है। बात समझ में आया? मुलायम होती है। ठीक है सर, और बताओ भाई, ये जो है आघातवर्धीयता का गुण होता है, कितना भी तोड़ो कितना भी पीटो, वर्धीयता का गुण होता है। ये बेचारा हमेशा डटे रहेगा, लड़ता रहेगा, लेकिन ये तो क्षण भंगुर होता है भैया। कौन? अधातु क्षण भंगुर। ये अंगूर मत पढ़ लेना भाई, खाने का मन हो जाएगा वरना, गर्मी का मौसम आ गया है। अंगूर क्षण भंगुर, अरे मैं भी, मैं भी अंगूर लिख लिया आप लोग के चक्कर में। क्षण भंगुर, भंगुर होता है। अब क्षण भंगुर क्या होती है, एक्सप्लेनेशन दूं क्या? मैं पकड़ा पेन को, ये अधातु है सर, तोड़ दिया, टूट गया। मैं लिया, आ, अब यहाँ पर तो लोहा नहीं दिखाई दे रहा है, खिड़की लिया, मैं खिड़की लिया, सर पटा, ये पटका, हर चीज किया, मेरा सिर फट गया, लेकिन वो नहीं टूटा। क्यों? वो धातु है और ये अधातु है। तोड़ दूं क्या? अरे टूट गया, नहीं तोड़ा हूं भाई। हाँ चलो इस पे आते हैं। अब तीसरा गुण बताओ भाई, विद्युत के सुचालक होते होंगे भाई, ये तो बच्चा बच्चा जानता है, विद्युत के सुचालक होता है, सुचालक होता है। क्लियर? ग्रेफाइट को छोड़कर इसमें अधातु में ग्रेफाइट को छोड़ दो, फिर बाकी जो है ग्रेफाइट और आयोडीन है, मे बी, हाँ आयोडीन है, को छोड़कर बाकी जो क्या होते हैं भाई, विद्युत के कुचालक होते हैं, कुचालक होते हैं। तीन नंबर यही मिल गया आपको, ठीक है। अब उष्मा स्रोत, उष्मा, उष्मा किसमें प्रवाह हो सकती है, धारा का प्रवाह किसमें होती है, उसको भी लिख देना कि ये जो है अच्छे उष्मा विद्युत के स्रोत होती है और साथ में उष्मा का भी स्रोत करता है, स्रोत होता है, एक साथ भी लिख सकते हो, ठीक है, इसमें भी लिख सकते हो। अब ये तीन से चार जो दोगे आप, क्या इसके अंतर, और भी बहुत सारा उदाहरण है इसका, लेकिन ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे एक ही क्वेश्चन में, वरना पाँच मिनट की वीडियो इसी में खत्म हो जाएगा हमारा, ठीक है। हाँ मैं क्या बोल रहा था, तो ये क्या हुआ, तीन आपको समझ में आ गया कैसे आपको लिखना है, कैसे इसका। देखो पहले तो ये जान जाओ कि तीन नंबर क्वेश्चन आया, मतलब आपको धातु एक, एक जगह लिख देना है, अधातु एक जगह लिख देना है, बीच में स्केल के आप तो इतना करते ही होंगे, फिर भी अच्छे से और बता देता हूँ मैं कि अगर वैसा लिखना चाहे तो वैसे लिखो, नहीं तो ऐसा भी कर सकते हो, धातु पहले लिख दो, धातु गुणधर्म करके वहाँ पर तीनों चारों उसके क्या करना है, गुणधर्म को मेंशन करना, अधातु उसका भी मेंशन कर सकते हो, आपको जो सूटेबल हो, आपके पास जो स्पेस बचे वो कर सकते हो, ठीक है। तो ये बात समझ में 2022 में पूछा गया था। अब आगे देखते हैं भाई, <clears throat> सबसे ज्यादा रिपीट होने वाला क्वेश्चन 2017 में पूछा गया था, वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाले गैस कौन सा है भाई, उसके संबंध में निम्न बिंदुओं के बारे में बताएं, गैस का नाम बताएं और रासायनिक समीकरण दें। बताओ भाई सबसे ज्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है? ऑक्सीजन पाया जाता है क्या? नहीं, कुछ तो गैस पाया जाता है सर। क्या है भाई? वो है आपका नाइट्रोजन गैस सबसे ज्यादा पाया जाता है। अब इसके बारे में बताओ भाई कि इसका रासायनिक समीकरण दो, तो चलो दे देते हैं रासायनिक समीकरण। कैसे बनता है भाई? अमोनियम क्लोराइड लो, सोडियम नाइट्रेट लो, रिएक्शन करा दो। कि, किसमें सर? एक गोल पेन फ्लास्क लो, ये वाले देखो आपको दिखाई दे रहा है। अब नामांकित चित्र भी हो जाएगा, रासायनिक समीकरण भी हो जाएगा। अब एक गोल पेन का फ्लास्क लो जिसमें सोडियम नाइट्राइट रहेगा और अमोनियम क्लोराइड रहेगा। सौ, पच्चीस ग्राम इसका अमोनियम क्लोराइड और इसका सौ सौ millilitre maybe, I am not sure but ये सौ एम एल रहता है। हाँ नहीं, इन दोनों का मिक्सर जो है ना, मिक्सचर जो है उसको लेके आप सौ एम एल पानी में इसको क्या करो, डिजॉल्व करो। फिर क्या करना है आपको, हीट करना है। अब जैसे हीट करते हो आपको पता चलता है प्रोसेस जब होने लगता है, स्टैंड भी रहता है, ये गोल पेन फ्लास्क बोलते हैं इसको, और ये बर्नर है। इसको और अच्छे समझ में आ गया होगा, नामांकित चित्र बनाया भी होंगे और ज़्यादा दिक्कत होती है आपको तो ऐप में अच्छे से मैं बताया हूँ इसको, एक्सप्लेनेशन अच्छे से दे सकते हो उसमें। फिलहाल मैं आपको डायग्राम लिखा लिखाना और बताना बता रहा हूँ। आप सबसे पहले पहला काम इस चैप्टर में आपको पहला काम ये रहेगा, जो भी क्वेश्चन पूछा जाए आपको उसका स्ट्रक्चर बनाना ही बनाना है। हाइड्रोजन का पूछ दिया, नाइट्रोजन का पूछ दिया और ऑक्सीजन का पूछ दिया, ये भूलना ही नहीं है। भले वो कितने नंबर का है, अगर वो तीन नंबर पूछ रहे हैं बना दो ना भाई, इतना सरल जो है इसमें आपको डेढ़ नंबर मिल जाएगा। डेढ़ मतलब कितना, वन एंड हाफ। अब डेढ़ क्या होता है सर ये मत पूछना भाई। हाँ, फिर गोल पेन फ्लास्क लो, सोडियम नाइट्रेट, अमोनियम क्लोराइड लो, बर्नर देखो, बर्नर हीट किए, हीट किए पता चलते भाई यहाँ से गैस निकलना चालू हुआ और ये जो है यहाँ आया। अब यहाँ से देखो पानी भरा हुआ है, गैस जार से जल देखो, फिर बूंद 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 करके बुलबुला से आपको पता चल रहा है कि यहाँ पर कुछ गैस निकल रहा है, प्रयोगशाला में नाइट्रोजन गैस बनते दिखाई दे रहा है। अभी रिएक्शन को देख लेते हैं। Ammonium chloride, sodium nitrite, ammonia देखो अमोनिया जो है सोडियम नाइट्राइट के साथ अमोनियम नाइट्रेट बना दिया, अब ये जो है NaCl बना दिया। बात समझ में आई? तो ये बात समझ में आया पूरा बच्चों, आपको क्लियर समझ में आ गया क्या कि ये अमोनियम क्लोराइड और सोडियम नाइट्राइट जो रिएक्ट करके अमोनियम नाइट्राइट और सोडियम क्लोराइड बनाता है, और यही जो अमोनियम नाइट्रेट है ना, जो अमोनियम नाइट्रेट बना है प्रोडक्ट ये वाला, वो क्या करता है भाई, ये जो प्रोडक्ट बना है ये क्या करता है, ये जो है टुकड़ों में बढ़ता है किसमें, H2O और N2 में, नाइट्रोजन में। बात खत्म, यहाँ तक समझ में आया? बात खत्म हुआ ही नहीं सर, आप तो बताया ही नहीं हो नाइट्रोजन बन रहा है उसको। देखो भाई क्या हुआ है, ये जो है अमोनियम नाइट्राइट, देखो यहाँ से देखो अमोनियम नाइट्राइट 2H2O और N2, रिएक्शन समझ में आ रहा है। अमोनियम नाइट्रेट जो है NS, देखो यहाँ से क्या कर सकता हूं मैं, यहाँ से N2 बस को ले लो और जो बच रहा है H4 और O2 क्या कर दो, इसका जल बना दो, 2H2O बन जाएगा, नाइट्रोजन मिल जाएगा। बात समझ में आई बच्चों? और मैंने बताया था क्या कितना कितना रहता है ये आपको 25-25 ग्राम, ये जो है 25 ग्राम ये अमोनियम क्लोराइड और 25 ग्राम सोडियम नाइट्रेट रहता है कितने में भाई, कितने में, 100 ml के जल में। ठीक है, क्लियर। ये हुआ हमारा सोडियम बनाने, सॉरी ये हमारा नाइट्रोजन बनाने की विधि, ठीक है। और विधि नहीं पूछा गया था, फिर भी हम एक्सप्लेनेशन किए ताकि आपको पता है, क्लियर हो। और ये आपका स्ट्रक्चर था। और अब बात करते हैं उसके उपयोग। बताओ भाई उपयोग कहाँ कहाँ होता है? अमोनिया तथा नाइट्रिक अम्ल के औद्योगिक निर्माण में हाइबर विधि। अब ये हाइबर विधि क्या है सर? N2 लो और H2 लो रिएक्ट करा दो भाई, क्या बनता है सर? उत्प्रेरक की उपस्थिति में रहता है, उत्प्रेरक की उपस्थिति में जो बनता है अमोनिया। अमोनिया बनाने के एकमात्र और सस्ता और सुंदर टिकाऊ क्या है भाई अपना? हैबर विधि। इस विधि में बनता है क्या अपना अमोनिया, किसके माध्यम से? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर आपस में बना देता है अमोनिया, जिसको हैबर विधि बोलते हैं। हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में भाई, याद रखना है, मेरा ही सर लग गया था, याद रखना है आपको, हमेशा पूछा जाता है, हर अल्टरनेट साल में पूछ सकता है कि हैबर विधि क्या होती है अमोनिया बनाने के, हैबर विधि में किसका किसका यूज होता है बताइए, नाइट्रोजन के साथ किसको जोड़ा जाता है बताइए, हाइड्रोजन के साथ किसको जोड़ा जाता है बताइए, ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जाता है। मतलब मजाक नहीं कर रहा हूं मैं, सही है, हैबर विधि पूछा जाता है। अगर दसवीं क्लास में नहीं पूछा गया है तो ग्यारहवीं में पूछ देगा, क्यों? क्योंकि ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट ही है, हैबर विधि क्वेश्चन आता है, ठीक है। हाँ, तो ये समझ में आया अमोनिया और नाइट्रिक, नाइट्रिक, नाइट्रिक अम्ल क्या होता है भाई बताओ तो? एच एन ओ थ्री में नाइट्रोजन दिखा मतलब सर पक्का यहाँ पर नाइट्रोजन का यूज हुआ होगा, ठीक है, उसके औद्योगिक निर्माण में इसका यूज होता है। और पैकेट बंद चिप्स खा रहे हो, पैकेट बंद आप क्या खा रहे हो, बिस्किट खा रहे हो, उसमें भी क्या डला जाता है भाई? डिब्बा बंद भोज्य पदार्थ में, चिप्स के पैकेट में अक्रिय वातावरण बनाने में नाइट्रोजन का यूज होता है। अंदर के वातावरण को बेचारा अक्रिय कर देता है कौन? नाइट्रोजन भैया। नाइट्रोजन भैया के इस गुण के कारण उसको हर चिप्स वाले पैकेट में, हर आपके बिस्किट वाले जितने भी पैकेट है उसमें डाल दिया जाता है। क्यों भाई? अक्रिय वातावरण बनाया मतलब ये है कि कोई रिएक्शन ना हो, रिएक्शन कुछ नहीं करेगा तो बिस्किट आपस में बिस्किट से मिलकर कुछ रिएक्शन नहीं करेगा। अंदर में कुछ गैस है, अगर गैस है वो बिस्किट में जाकर क्या कर सकता है, बिस्किट को खराब कर सकता है और आपके पेट को हानिकारक क्या कर देगा, हानिकारक माहौल बना देगा पेट पर, गड़बड़ हो जाएगी, बार बार इनो पीना पड़ेगा, है ना। तो ये सबको दूर करने के लिए नाइट्रोजन का यूज किया जाता है डिब्बा बंद भोज्य पदार्थों में, ठीक है। कृषि के क्षेत्र में उपयोगी है उर्वरक, देखो उर्वरक जैसे यूरिया है ना इत्यादि बनाने में हमारे किसान भैया लोग, किसान हमारे पापा लोग, हमारे किसान दादा लोग ये सब यूज़ करते थे, हमारे दादा परदादा लोग भी इसका भी, भी यूज़ करते थे और करते भी हैं। इसका जो यूरिया है इसका यूज़ करके उर्वरक जो बनाया जाता है खाद को, उसको यूज़ करते हैं, वो भी उसमें क्या रहता है, नाइट्रोजन। ठीक, समझ में आया, बात समझ में आई। ये आपको मिल गया भैया छह नंबर, छह नंबर मिल गया, कौन दे दिया? वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में उपस्थित वाला जो गैस है वो आपको छह नंबर दे दिया। क्यों? क्योंकि आप वायुमंडल में रहते हो, है ना, तो वायुमंडल में रहने के कारण आपको छह नंबर मिल गया। ठीक, इतना पता ही है भाई। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित क्रियाकलाप हाइड्रोजन के किन गुणों को दर्शाते हैं, बताइए भाई। तीन नंबर का क्वेश्चन है, तीन नंबर क्वेश्चन, एक नंबर सवा, देखो सवा बोलता हूँ, डेढ़ इसमें, डेढ़ इसमें, बताओ भाई, जो बताएगा उसको इनाम। हाइड्रोजन गैस से भरा गुब्बारा हवा में उड़ता है, क्यों उड़ता है? क्या क्वालिटी है हाइड्रोजन गैस में कि वो गुब्बारा जो है उड़ने लग जाता है? ये चीज सुनते ही आपको पता चल जाए उड़ रहा है मतलब क्या, भार ही कम रहता होगा सर। मैं किसी पतले लड़के को छत से फेंका, मैं किसी हेल्थी लड़के को छत से फेंका, कौन ज़्यादा दूर फेंकाएगा बताओ? जो पतला लड़का है जिसका वेट कम है। हाइड्रोजन गैस का भार कम होने के कारण क्या होता है भाई? भार कम होने के कारण वो जो क्या गुब्बारा में जो मतलब जो बैलून्स है उसमें भरने के कारण वो उड़ने लगते हैं। छोड़ो इसको, रस्सी में बांध के रखना पड़ता है, है ना। तो इसका आंसर पता चला, आंसर यही में बता दिया मैं। हल्का होने के कारण हाइड्रोजन गैस बहुत ही हल्का होता है, जिस कारण से गैस से भरे गुब्बारा उड़ने लगते हैं। हाइड्रोजन गैस से भरे जार के मुंह के समीप में जलती हुई तीली ले जाने पर पॉप की आवाज आती है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन गैस जलने में सहायक होती है। हाइड्रोजन गैस एक क्या है भाई, जलाने वाला कारक है ये हाइड्रोजन गैस, इस कारण से पॉप की आवाज आती है। और वो जैसे वायु के संपर्क में आता है हाइड्रोजन गैस, तो वो जो क्या करता है, मिश्रण बना लेता है वायु में ना, हवा में, और वो मिश्रण बनता है। और भाई वो जलने वाला है, जलने वाली चीज है, वो एयर दे रहे हो, नमी के आसपास आ रहा है, तो क्या बनाएगा भाई, कुछ तो रिएक्शन करेगा, चट चट की आवाज आती है। और यही चट की आवाज के नाम से ना हाइड्रोजन गैस की खोज भी हुई थी, है ना। पता भी चला कि ये चट चट की आवाज जो कर रही है वही क्या है, हाइड्रोजन गैस। ठीक है, बात समझ में आई। तो ये दोनों का आंसर मिल गया आपको। कब पूछा गया था सर? 2018 में। ठीक, इजी इजी क्वेश्चन है, रिपीट भी हो सकती है, रिपीट हो सकती है, इसी क्वेश्चन और बन सकता है। कैसे पूछ सकता है, वह कौन सा गैस है, वह कौन सा गैस है जिसको कुछ क्या है, गैस से भरे जार के मुंह में समीप जली तीली ले जाने पर पाप की आवाज सुनाई देती है। बताओ, पूछ दिया, क्या बोलोगे भाई? नहीं पता सर, ये लिख के नहीं आना है, हाइड्रोजन गैस है ये लिख के आना है। आप अभी Abhipsa से पढ़ के आए हो भाई, आप Abhipsa से पढ़ के आ रहे हो तो हाइड्रोजन गैस बताना ही पड़ेगा आपको। ठीक है, भूलोगे नहीं, मुझे पूरा भरोसा है आप लोग पे। हाँ ठीक है, हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ज़्यादा टाइम पास नहीं करते इसी में, हलवा क्वेश्चन पर आप टाइम पास करा रहे हो सर। चलो नेक्स्ट चलते हैं। वह कौन सी गैस है जो जलने में सहायक है? देखो ये भी, अरे ऑक्सीजन है क्या, उसे प्रयोगशाला में आप कैसे बनाएंगे? सचित्र वर्णन कीजिए तथा गैस की उपयोगिता बताइए। चलो बताओ भाई, सावधानियां भी लिख देना अगर आता है सर ऐसा बोल रहे हैं तो। चलो भाई, ऑक्सीजन गैस जलने में सहायक है, आंसर ही बता दिए। ठीक, फिर देखो क्या बोलता है, ऑक्सीजन गैस बनाने की प्रयोगशाला विधि बता दो सर बोल रहा है। देखो वह कौन सी गैस है जो जलने में सहायक है, उसे प्रयोगशाला में आप कैसे बनाएंगे और उसी गैस की उपयोगिता बताइए। ऑक्सीजन गैस जलने में सहायक है, ठीक है, आंसर पता चल गया सर। प्राणदायिनी है, ये भी पता चल गया सर। अब इसको बनाते कैसे हो, चलो उसको लेते हैं। दो से तीन ग्राम ले लो आप, क्या, पोटेशियम परमैंगनेट। आप पोटेशियम परमैंगनेट लो, 340 डिग्री सेल्सियस में दो से तीन ग्राम लो पोटेशियम परमैंगनेट, पो सॉरी पो लिख दिया हूँ, पोटेशियम परमैंगनेट। ठीक है बच्चों, अब इसको लो, कहाँ भाई, कहाँ लेना है सर, उसको लेना है जार में, दिख रहा है, दो से तीन ग्राम ले लिया, कार में बंद कर दिया, इसको हीट कर रहा हूँ कहाँ से जी, बर्नर से। अब बर्नर से हीट कर रहा हूँ, स्टैंड में फंसा दिया हूँ, दो से तीन ग्राम पोटेशियम परमैंगनेट निकास नली के सहायता से मैं क्या करूँगा, एक क्या लूंगा, एक अलग से परख नली लूंगा और इसमें पानी से करके क्या करूंगा, फिर से वो जो मेथड करूंगा ऊपर करके, फिर बूंद बूंद दिखाई देगा, तो वही क्या रहता है, वही जो है आपका ऑक्सीजन गैस रहता है। इसका वो बताऊंगा आपको क्या रिएक्शन, तो और समझ में आएगा कैसे भाई। ऑक्सीजन गैस बनाने की प्रयोगशाला विधि है कि मैं दो से तीन ग्राम लिया क्या पोटेशियम परमैंगनेट सर, उसको मैं जैसे तीन सौ चालीस डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया तब मुझे पता चलता है कि मुझे मिलता है पोटेशियम मैग्नेट, पोटेशियम मैग्नेट मिलता है, पोटेशियम मैग्नेट देखो अब ये तो मिल गया सर, और साथ में जो बचता है O2, क्यों रिएक्शन बैलेंस कराता हूं मैं आपको, K two M N O four लिख दिया, ठीक है, ये ट्वाइस में है, मतलब क्या क्या बच गया आपका, ये एम एन ओ फोर एक बार यूज हुआ है, ठीक है, और के टू दो बार हो गया, के, के टू का रोल खत्म, अब बचा क्या एम एन ओ फोर जो दो बार बचा हुआ है, अब दो बार M N, M N O four है तो दो बार जो एम यूज हुआ है, तो देखो एक इधर हो गया एक इधर, दो बार, इसका भी बात खत्म। अब क्या बचा ओ फोर दिख रहा है, चार दूनी आठ, आठ होना चाहिए ऑक्सीजन, चार इधर यूज हो गया, अब कितना बचा दो इधर दो इधर दो इधर बचा है, वो ऑक्सीजन बना दिया, ओ टू बना दिया भैया, ओ टू, ओ टू भी हमें फाइंड करना था, ओ टू ही प्राप्त करना था, जो कि मिल गया भाई। बात समझ में आई, ओ टू आपको मिल गया। अब ओ टू मिल गया सर, रिएक्शन भी समझ में आ गया, यही को लिखूंगा मुझे मिल जाएगा भैया एक नंबर। इससे रिएक्शन लिखने में एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर का जो मैं डायलॉग बोला हूँ, डायलॉग मतलब क्या, कैसे प्रोसेस हुआ है। दो से तीन ग्राम लिया मैं पोटेशियम परमैंगनेट, उसको हीट किया स्टैंड की सहायता से, स्टैंड और बर्नर लिया, उसमें हीट किया, फिर एक दूसरे परख नली में उसको देखा, बुलबुले जब आया पता चल गया सर मुझे क्या है ये, डायग्राम मस्ट है, डायग्राम बनाना ही है आपको। इसको बना दिए लाइफ झिंगा लाला, इसको बना डाला तो लाइफ झिंगा लाला, दो नंबर इसमें, एक नंबर इसमें, तीन नंबर हो गया। इसको बता दिए जलने में सहायक है ऑक्सीजन गैस जो है, इसमें भी आधा नंबर मिल गया, साढ़े तीन नंबर चार नंबर हुआ। अब दो क्या बताना है आपको, उपयोगिता बता देना है, सावधानियां बता दिए, छह में छह नंबर मिल गया, छह में छह नंबर मिल गया है। रिपीटेड क्वेश्चन है, आता रहता है, दो हज़ार सत्रह में भी दो हज़ार सोलह में भी आया था ये, तो ये क्वेश्चन आया समझ में बच्चों, बहुत ही सरल है भाई। इसी प्रकार आप हाइड्रोजन गैस को भी आप अच्छे से कर लेंगे, हाइड्रोजन गैस से भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अब देखो, और इसको थोड़ा और बता दूं, हाँ ये तो हुआ, और क्या बताना था इसको कि इसका उपयोग देखो, ये सभी जीवों के श्वसन में है, बताने की जरूरत है क्या भाई, श्वास ले रहे हो, मैं बोल रहा हूँ, आप सुन रहे हो, आप वीडियो देख रहे हो, श्वास तो कंटिन्यू चल ही रहा है, वो आसपास सराउंडिंग में जो गैस है वो मेनली हम किसको ग्रहण कर रहे हैं भाई, श्वसन में हम ही यूज कर रहे हैं ऑक्सीजन गैस को। किसको भाई, ऑक्सीजन गैस को। आग जलाने में ऑक्सीजन आवश्यक है, आग लगाना है तो क्या पानी गिरते हुए जहां पर बारिश हो रही है वहां पर आग लगाओ, बुझ जाएगा। क्यों? क्योंकि हवा नहीं है, हवा अगर चल रही है तो ऑक्सीजन जो है वहाँ पर वातावरण में वो नमी के कारण बुझ जा रहा है बार बार, तो आपको ऐसी जगह जाना पड़ता है जहाँ पर ऑक्सीजन उपस्थित हो, मतलब नॉर्मल जगह है ना, खुले वातावरण। लेकिन पानी गिर रहा है तो वो खत्म कर दे रहा है उसको, है ना। तो मतलब निर्वात में है, निर्वात मतलब क्या, जहाँ पर कुछ गैस नहीं रहता वहां पर आग नहीं जलता, ठीक है। कई रासायनिक नाइट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, ओजोन आदि के औद्योगिक निर्माण में, ओजोन पता है ना भाई, ओजोन पता है ना भाई, ओ थ्री डिस्कस किया था मैं पिछले लेक्चर देख के आए होंगे आप, देखे हो ना भाई, ओजोन अपरूप ऑक्सीजन के, मैं नहीं बताऊंगा भाई, पिछले लेक्चर में डिस्कस कर लिया हूँ। नाइट्रिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल बनाने में भी इसका यूज होता है और सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण में भी इसका यूज होता है। क्लियर? ये बात हुई ऑक्सीजन की भाई, यहाँ तक बात समझ में आया। तो मैं जो है जितना एक्सपेक्टेड क्वेश्चन था और जितना रिपीटेड क्वेश्चन था इसको डिस्कशन कर लिया। हाइड्रोजन गैस को आपको देखना है, उस पर मैं ज़्यादा लंबा चर्चा और करके आपका माइंड कंफ्यूज नहीं करना चाहता, क्योंकि आपको इतने जो पढ़ा दिया वो सफिशिएंट है और वैसे ही आपको हाइड्रोजन गैस भी बनाना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। तो तीनों देख लोगे, अगर ये दोनों भी करते हो तो भी आपका क्लियर हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ तक की बात हम आज करते हैं और हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और मैं बता दूं, एग्जाम सीरीज मिशन 2023 जो चल रहा है हमारे Abhipsa का, उसमें बिल्कुल जुड़िए और जो आप जुड़े हैं आपके फ्रेंड लोग भी बचे हैं उनको भी जोड़िए और मस्त होके अच्छे से आप अपना स्टडी कंटिन्यू करिए भाई। एक महीना ही बचा हुआ है एग्जाम को, आपको 110% लाना है, मतलब 95 100% लाना है। अगर आप मेहनत अभी करते हो 100% तो उतना आएगा ही आएगा। आपको थोड़ा से भी आलस्य आपको उस गोल और अचीव के पास लेके फिर से वापस चले जाएगी, या फिर आपको वहां तक पहुंचने में आपको बहुत अप्रोच लगाना पड़ेगा अगर आलस्य लागेंगे तो। उस आलस्य को मारो गोली और आइए हमारे Abhipsa में ज्वाइन कीजिए, हमसे मिलिए और हमारे डेली अपडेट्स को आप बिल्कुल फॉलो कीजिए और अपने दोस्तों को बिल्कुल फैला दीजिए और लगे रहिए, मस्त रहिए। आज के लिए इतना करते हैं, मिलते हैं अब नेक्स्ट लेक्चर में। धन्यवाद।